नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे साहरा इंडिया और सेवी के बीच चल रहे विबात पर जिसमें 15 अक्टुमर को होने वाली सुनवाई फिल हल नहीं हो पाई हैं साथ ही हम आपको बस सरोवा जामिन डील के बारे में एक रियालिटी चेक देंगे आये जानते हैं पिस्तर से जैसे कि आप जानते हैं साहरा इंडिया और सेवी के बीच लंबे समय से कानूनी वीबत चल रहा है इस मामले में साहरा निवेसों के पैसेगी आपसी को लेकर उच्चताम नालाई में केस सुनवाई हो चुकी है 15 अक्टुमबर को इस मामले की सुनवाई होनी थी लेकिन फिल हल इसे आगे बढ़ा दिया गया है इसका मतलब है कि साहरा के निवेसों को आभी थोड़ा और इंतिजर करना पड़ेगा इस सुनवाई में साहरा की तरफ से 24,000 करों रूपिय की धन्रासी आपस करने का ममला चल रहा है जो साहरा सेवी रीफन खाते में जमा है नायालाई ने पूर्प में आदिश दिया था कि इस धन्रासी का कुछ हिस्सा निवेसों को आपस किया जाए लेकिन इसके लिए सही दस्तावेच और परमन प्रसुत करना अनिवरा है इस बीच ये ममला नायालाई के समझ है और हमें आगे की सुवाई का इंतिजार करना होगो अब बात करते हैं वा सर्वा जामिन डील की साहरा ग्रूप के इस प्रोजेक्ट पर भी कई सवल उठे है वा सर्वा की इस जामिन को लेकर कई बारे दावे किये जा रहे है तोर पर महत्तापूर्ण हो सकती है लेकिन इस डील की सचय क्या है रियालिटी चेक के मताविक वा सर्वा जामिन डील में साहरा की इस्तिति उतनी मजबुत नहीं है जितनी बते जा रहे हैं साहरा गुरूप की ये जामिन मुंबई के प्राइम लोकेशन में होनी की बवजूद इस पर कानूनी अर्चाने और बित्ति मुद्दे बने हुए है साहरा की कोशिस है कि इस प्रोजेट को जल्द से जल्द पूरा किया जाए ताकि इस से गुरूप की बित्ति इस्तिति में सुधर हो सकी तो इस साहरा के निवेसों को धरिया बनाए रखने की जरूरत है साहरा से भी ममले में आगे की सुवाई कब होगी ये अभी इस पाश्ट नहीं हुई है लेकिन निवेसा को के पास यानिकि निवेसक के पैसे की आपसी का मुद्दा सर्वच नालाई के समझ है और जल्द ही इस पर एक महतपूर फैसला आ जा सकता है अगर आप सहरा के निवेसक है तो यह सुने सिस्ट कर्स ले की आपके पास आपके सफी जरूरित दस्तावेज और निवेस पर्मन सुरक्षित हो तकि आपको रीफन परकिरे में किसी भी प्रेशनी के समना ना करना पड़ी तो दोस्तों सहरा से भी विबाद और वसर्व जामिन डिल पर यह था हमारा आज का रियालिटी चेक हम आपको इस मामले की हर छोटी बड़ी ख़बर से आपडेट रखेंगे अगर आप हमारे चेनल पर नए है तो चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को लाइक और सेर करे ताकि यह जनकरी आधिक से आधिक लोगों तक पहुच सके धन्यवाद